देखिए बच्चों, एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका ये गवर्नमेंट स्कूल में लगती है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक है। तो इस बुक को हम पूरा का पूरा एक्सप्लेन करने वाले हैं। जिन बच्चों को बेसिक कहा जाए मैथमेटिक्स या गणित का नॉलेज नहीं है तो इस वो सभी बच्चे इस बुक को ज़रूर पढ़ें और इस बुक से ही क्वेश्चन आने वाले हैं। आपका जो मेन एग्ज़ाम होगा इसी बुक से आएंगे। सो हम क्या करेंगे, वन बाय वन इस <clears throat> क्वेश्चन के, या कहा जाए कि इस बुक के सभी क्वेश्चनों को सॉल्व करने वाले हैं। तो देखिए शुरुआत करते हैं, ठीक है। पहला जो चैप्टर है क्या है, इंटीजर है, पूर्णांक है, तो इसको हम प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। फोर्थ पेज पे चलते हैं हम लोग। पूर्णांक तो वन बाय वन देखिए, कोई बुक शुरुआत करने से पहले आप ध्यान दो, हम वन बाय वन सीरीज में चलेंगे। पूर्णांक किसे कहते हैं इसको आप रीड कर लो, ठीक है। पूर्ण संख्याओं में ऋणात्मक संख्या को अगर शामिल कर दें तो जो संख्या प्राप्त होती है उसे पूर्णांक कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल आप देख लो, ये पूर्ण संख्या है। पूर्ण संख्या कौन सी होती है आइडेंटिफाई कर लो। देखो ये जो जीरो है ना, ये जो जीरो है ये पूर्ण संख्या है, इसमें ऋणात्मक संख्या को सम्मिलित कर दिया गया है, इसीलिए क्या हो गई है, पूर्णांक संख्या हो गई, ठीक है। अब इस चैप्टर में आप पूर्णांकों का योग पढ़ेंगे, गुणा पढ़ेंगे, जोड़ घटाना, सब चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसकी प्रॉपर्टी दी है, पहली दी है क्लोजर प्रॉपर्टी। तो प्रॉपर्टी की आप प्रिपरेशन कर लो। क्लोजर प्रॉपर्टी <clears throat> में क्या होता है, ये देखो, दो या दो से अधिक पूर्णांकों को जोड़ा जाता है तो हमें एक पूर्णांक प्राप्त होता है, उसे क्या कहते हैं, क्लोजर प्रॉपर्टी, यानी क्या कहते हैं, योग के अंतर्गत। जैसे ये एक थ्री लिया गया, ठीक है, और यहाँ पे ले लिया गया माइनस टू, यहाँ पे पहले से एग्जाम्पल ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन किया है, ठीक है। तो यहाँ से प्लस और माइनस के इंटू होगा तो माइनस थ्री और माइनस टू आया, तो क्या आ गया, माइनस फाइव। तो एक एक कहा जाए फिर से पूर्णांक प्राप्त हुआ, इसलिए क्या कहते हैं, ये क्या है, क्लोजर प्रॉपर्टी। मतलब <clears throat> जब दो नंबर्स को आप जोड़ें या घटाएं तो एक और नंबर प्राप्त हो तो क्लोजर है। अब क्लोजर प्रॉपर्टी का ये क्या था, एडिशन था। ऐसे क्लोजर प्रॉपर्टी का क्या होता है, सब्ट्रैक्शन भी होता है। तो ये बोला जाता है कि जब एक पूर्णांक को दूसरे पूर्णांक में घटाते हैं तब भी एक पूर्णांक प्राप्त होता है, तो क्या होता है, क्लोजर प्रॉपर्टी का घटाना कहलाता है। अब पूर्णांकों के योग और अंतर के क्रम विनिमय नियम को समझेंगे, ठीक है। क्रम विनिमय नियम में क्या होता है कि कोई भी नंबर ले लीजिए आप, जैसे वन ले लीजिए और टू ले लीजिए, इनको आपस में ऐड कर दीजिए तो कितना आएगा, तीन आने वाला है। फिर इसको हम चेंज कर देते हैं, टू और वन को ऐड करते हैं तो कितना आएगा, तीन ही आएगा। तो कहा जाए कि <clears throat> ए और बी को ऐड करें या बी और ए को ऐड करें तो आता वही नंबर है, तो इसी को क्या कहते हैं, क्रम विनिमय नियम कहते हैं, और ये पालन करता है, ठीक है। तो देखिए ए प्लस बी और बी प्लस ए, तो ये आपको क्लोजर प्रॉपर्टी हो गई। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, अब <clears throat> एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है, क्रम क्रम विनिमय नियम का पालन करता है ये भी। पूर्ण संख्याओं के साहचर्य के प्रयोग से संख्याओं को समूहों में बदलकर प्रश्न को आसान बनाकर इसको सॉल्व किया जाता है। तो हम एग्जाम्पल अगर लें, अपने से एक एग्जाम्पल ले लें, जैसे लिखा है वन लिखा है टू लिखा है थ्री, अब इसको ऐड करना है तो आप क्या करिए, ऐसे प्लस लगा दीजिए। अब इसको मैंने ब्रैकेट में बंद कर दिया, फिर इक्वल लगाया, थोड़ा चेंज कर दिया, वन को छोड़ दिया, टू और थ्री को ब्रैकेट में बंद कर दिया, ठीक है। अब और थ्री थ्री और टू और वन को ऐड करेंगे तो थ्री आएगा, अब प्लस थ्री तो आने वाला है क्या लास्ट में सिक्स। और यहाँ पे अगर देखें वन प्लस थ्री और टू क्या हुआ फाइव, फिर से दोनों को ऐड किया तो कितना आ गया सिक्स। तो आता कहा जाए कि आएगा वही। <clears throat> लेकिन हमने क्या किया है कि <clears throat> रूल्स चेंज कर दिए हैं, संख्याओं का क्रम को बदला गया। पहले पहले लिया गया था ए प्लस बी प्लस सी लिया गया, ये वाला मैं पहले इसको अप्लाई कर दिया था इधर वाला आर एच एस वाला, ए प्लस बी ब्रैकेट लगा कर फिर सी गेट किया, एक बार क्या किया, ए को बाहर करके बी सी जोड़ करके फिर ऐड किया, तो इस प्रकार से ये कहलाता है। अब योज्य तत्समक जो एग्जाम में आने वाला, देखिए इंपॉर्टेंट भी चीज़ें बताते जाऊंगा। योज्य तत्समक ये फिल इन द ब्लैंक्स में आएगा। योज्य तत्समक में क्या होता है ये देख लो, जीरो पूर्णांक के लिए योज, योज्य तत्समक, किसी भी पूर्णांक का जो योज्य तत्समक होता है वो जीरो होता है, इतना याद कर लो, ठीक हो, ठीक है ना। किसी भी इंटीजर का योज्य तत्समक क्या होगा, शून्य ही होगा, तो इस चीज़ को हमेशा याद कर लीजिए। <clears throat> चलिए अब पूर्णांकों के गुणनफल पढ़ते हैं। तो पूर्णांकों के गुणनफल में पहले प्रॉपर्टी पढ़ना कि प्लस को प्लस से ऐड करो तो क्या आएगा, प्लस, माइनस को माइनस से ऐड नहीं इंटू करेंगे, ठीक है। तो ये पहले आपको जानकारी होनी चाहिए। अगर ये जानकारी आपको नहीं है तो फिर बच्चों <clears throat> आपसे बनने वाला नहीं है मल्टीप्लिकेशन। तो प्लस में प्लस का इंटू तो प्लस आएगा, जैसे टू प्लस टू, टू, अब दोनों प्लस टू है, इनका इंटू किया जाए तो क्या आएगा, टू टू जा फोर, प्लस में आया, माइनस का माइनस से इंटू तो प्लस आएगा। जैसे माइनस थ्री और माइनस थ्री का इंटू आप आपस में करेंगे तो माइनस माइनस क्या होगा, बोला क्या है, प्लस हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, सिंबल का इंटू बस सिखाया जा रहा है। ऐसे प्लस और माइनस का अगर आप इंटू करने वाले हैं, प्लस माइनस का मतलब हो गया टू हो गया एक प्लस में, और इंटू करना है माइनस थ्री का, ठीक है। इनका अगर इंटू करना है तो आंसर जो आएगा कहाँ में आएगा, माइनस में आएगा, तो माइनस लिखिए, टू थ्री जा सिक्स लिखिए। एक नंबर और लेते हैं, वो क्या बोल रहा है कि माइनस और प्लस का इंटू करना है, तो पहला डिजिट माइनस ले लीजिए, जैसे थ्री ले लीजिए, और दूसरा डिजिट हमने ले लिया फाइव, तो आने वाला रिजल्ट क्या होगा माइनस में, तो माइनस फाइव थ्री जा फाइव थ्री जा क्या होगा फिफ्टीन, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये आपको प्रॉपर्टी याद रखनी पड़ेगी, क्या हो गई, इनटू की प्रॉपर्टी हुई। ऐसी होती है डिवीज़न की प्रॉपर्टी, तो यहाँ पे भी देख लो। चलिए, तो बोला क्या जा रहा है कि जब आप प्लस वाले प्लस को डिवाइड करेंगे तो प्लस ही आएगा रिजल्टेंट। जैसे देखिए एट और फोर दोनों प्लस में डिवाइड किए तो प्लस में आंसर आया। माइनस और माइनस को डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट काहे में आएगा, प्लस में आएगा। तो माइनस और माइनस को डिवाइड किए तो काहे में रिजल्ट आया, प्लस में ही आया, क्योंकि फोर फोर जाए एट, फोर टू जाए एट और माइनस माइनस कट गया। ठीक है, ऐसे प्लस में जब आप माइनस के डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट आने वाला जो आंसर आएगा वो माइनस में आना चाहिए। तो देखो माइनस तो आएगा तो माइनस लिख दिया और चार को आठ से डिवाइड किया तो टू आया। ऐसे यहाँ माइनस में अगर कोई पूर्णांक हो और उसको हम प्लस वाले नंबर से डिवाइड करेंगे तो फोर टू जा टू आया, लेकिन आएगा आंसर क्या है, में आने वाला है माइनस में, तो माइनस लगेगा। इस प्रकार ये हुआ। तो कहा जाए कि बेसिक कॉन्सेप्ट पहले आप क्लियर कर लो और उसके बाद आगे का जो भी है क्वेश्चन आप सॉल्व करो तो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर पहले से। क्या बोला है, घटाइए। तो घटा दीजिए। तो पहले प्रॉपर्टी ओपन करते हैं, माइनस से माइनस इंटू करेंगे तो क्या आएगा, प्लस। तो यहाँ लिखेंगे माइनस फिफ्टीन इज इक्वल करके माइनस फिफ्टीन और माइनस माइनस हुआ प्लस एट्टीन, ठीक है, इज इज इक्वल टू अठारह और पंद्रह आपस में घटेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा। बड़ी डिजिट क्या है ये याद रखना है, बड़ी डिजिट का है में है अठारह प्लस में है, तो इसलिए इसका आंसर आ गया प्लस में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब यहाँ पे करना है इस क्वेश्चन को, तो इस क्वेश्चन के लिए भी क्या है, प्रॉपर्टी यूज ऐसे डायरेक्टली करेंगे हम। तो पहले अंदर चलिए, इसके अंदर चलना पड़ेगा। तो अंदर जाने के लिए पहले ब्रैकेट ओपन कर लीजिए। तो माइनस से माइनस के इंटू हुआ तो क्या आएगा, प्लस आएगा। तो थर्टी फाइव माइनस माइनस क्या हुआ, प्लस और ट्वेंटी। अब क्योंकि दोनों डिजिट आपको दिख रहे हैं, दोनों सेम है प्लस में, तो इनको आपस में क्या करेंगे आप, ऐड करने वाले हैं। तो ऐड करेंगे तो क्या आएगा, फाइव और three two five, thirty five, fifty five. अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख लो, ये रहा। <clears throat> देखिए आप पूरा वीडियो देखिएगा, जहाँ पे कुछ डाउट होगा तो आप पूछ लीजिएगा। हाँ, एक काम ज़रूर करना है आपको, अगर आ, कहा जाए कि पूरी वीडियो टाइम टू टाइम मिलती रहे तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाइएगा, ठीक है ना, लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर करते जाइएगा, जिससे आप, आप तो ठीक है पढ़ ही रहे हैं, क्योंकि आप कोचिंग नहीं आ रहे तो पढ़ रहे हैं। साथ ही साथ जो बच्चे क्या हैं कोचिंग नहीं आ पा रहे हैं, जिनके पास पैसे वगैरह नहीं हैं, उनके लिए भी ये हेल्प है, तो आप उनको वीडियो शेयर कर दीजिएगा, जिससे वो ये देख करके हो सकता है उनकी हेल्प हो जाए, तो घर बैठे भी लर्न कर सकते हैं, सीख सकते हैं। देन मैं कहूँगा कि आप तो ठीक है सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा, बट जो बच्चे हैं जिनके पास पैसे नहीं हैं, सीख नहीं सकते, तो उनके लिए वीडियो ज़रूर सेंड कर दीजिएगा, जिससे वो बैठ के सीख लें, क्योंकि इसी से क्वेश्चन आने वाले, बाहर से नहीं आएगा तो <clears throat> ठीक है ना। तो रेगुलर वीडियो के लिए आप ये काम करते रहिएगा। चलिए तो हम करते हैं, माइनस ट्वेंटी फाइव लिखिए पहले, माइनस ट्वेंटी फाइव के बाद क्या करना है, ये प्लस में है, अंदर का है में है, प्लस में, ध्यान रखना माइनस डिजिट जो होगी वो दिखेगी, ठीक है ना। अगर कपड़ा गंदा होता तो दिखता ही है, इसी प्रकार से माइनस सिंबल जो होगा वो दिखेगा ही। रही बात प्लस की, तो प्लस रहे या ना रहे वो प्लस होता ही है, ठीक है। तो बेईमान व्यक्ति जो होता है वो दिख ही जाता है। हाँ, जो ईमानदार व्यक्ति होता है उसको इतना जल्दी कोई भांप नहीं सकता है। तो ऐसे ही ये जो साइन होते हैं ना, ऐसे ही होते हैं। तो माइनस वाला डिजिट तो दिख ही रहा आपको, पहले ही है, ठीक है। इक्वल करिए, अब ये माइनस में है तो ये काहे में है, प्लस में, क्योंकि उसमें दिखा कुछ दिख नहीं रहा, तो माइनस प्लस माइनस थर्टीन। अब सेम सिंबल यानी एक जैसे चिन्ह जो होते हैं जुड़ते हैं। एक जैसे चिन्ह का मतलब यहाँ हो गया कि यहाँ देखो, यहाँ भी माइनस है, ठीक है, एक मिनट, अभी देखो यहाँ भी माइनस और यहाँ भी माइनस, तो ये कहलाए एक जैसे चिन्ह। जब एक जैसे चिन्ह हो गए ना तो ये क्या होंगे, आपस में जुड़ेंगे, तो जोड़िए, नंबर जुड़ते हैं, ठीक ना। तो नंबर को जोड़िए आप, तो पाँच तीन आठ यानी फाइव थ्री एट हुआ और टू वन थ्री हुआ, तो थर्टी एट आए। अब रही बात साइन की, तो साइन क्या आने वाला है, तो ध्यान रखना इन दोनों में जो बड़ा हो, तो पच्चीस बड़ा है ना, इसके सामने चिन्ह क्या है माइनस का, तो आंसर आया माइनस में। इस प्रकार से पहला क्वेश्चन हुआ सॉल्व। हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और ये तभी किया जाएगा <clears throat> जब देखेंगे व्यूज़ वगैरह क्या है। अगर आपको पसंद आ रहा हो तो आप कमेंट्स करिएगा कि नेक्स्ट वीडियो बनाइए सर, तो मैं जल्दी से जल्दी, जितना जल्दी आप सब्सक्राइब करते जाएंगे और व्यूज़ बढ़ती जाएंगे, उतना जल्दी मैं कहा जाए कि बुक को कंप्लीट कर दूंगा, ठीक ना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till thanks for watching.